कांग्रेस विधानमंडल दल की नेता Aradhna Mishra जी हमारे साथ मौजूद हैं, बात करते हैं उनसे। मैम, आज अनुपूरक बजट आने जा रहा है, थोड़ी देर में सदन की शुरुआत होगी और अनुपूरक बजट पेश किया जाएगा, क्या कहेंगी, किस तरह से इसको देखती हैं?
देखिए, सरकार मूल बजट नहीं खर्च कर पाई अभी तक, और ये पहली बार नहीं, लगातार ये जितनी दो हज़ार सत्रह से सरकार जब से भारतीय जनता पार्टी की आई है तब से ये अपना मूल बजट नहीं खर्च कर पाती और उसके बाद कम से कम एक एक दो दो सप्लीमेंट्री बजट ले आती है। बहुत सारे ऐसे विभाग हैं जिसमें महत्वपूर्ण विभाग है, कृषि विभाग है, पीडब्ल्यूडी है, इन विभागों में अभी 30 से 40 परसेंट बजट भी नहीं खर्च कर पाई सरकार। और सप्लीमेंट्री बजट, तो सप्लीमेंट्री बजट लाने की आवश्यकता क्यों पड़ गई सरकार को? तो इसका सीधे से स्पष्ट इसका जवाब यही है कि सरकार जो लोक कल्याणकारी नीतियां हैं, जनता आज महंगाई से जूझ रही है, उस पर सरकार कोई विचार नहीं करना चाहती। उसके पास पैसा है पर इच्छा शक्ति नहीं है कि वो उस पर महंगाई पर काबू कर पा सके या जनता की मूल समस्याओं पर ध्यान दे सके। केवल वो आंकड़ों का की जादूगरी में भारतीय जनता पार्टी मश, मशगूल है और इसी पर वो लगातार खेलते चले आए हैं। पर आज की तारीख में सड़क पर बेरोजगारी, महंगाई, किसानों की समस्या, ये सारी समस्याएं सामने खड़ी हैं, पर सरकार इस पर पूरी तरह से असफल रही है।
एक सवाल ये था कि सरकार के जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि जो अनुपूरक बजट आएगा इसमें कहीं ना कहीं काशी, मथुरा, अयोध्या यहाँ पर फोकस किया गया है, धार्मिक स्थलों को भी बढ़ावा दिया जाएगा, साथ ही साथ विकास के कार्य पूरे किए जाएंगे, तो इसको 2024 की तैयारी कहा जा सकता है?
देखिए, अब ये बहुत दुखद है। भारतीय जनता पार्टी को भगवान तब याद आते हैं जब चुनाव सामने आता है। कर्नाटक के चुनाव में देखा किस तरह से बजरंगबली के नाम पर उन्होंने वोट बटोरने की कोशिश की, पर क्या हुआ वहाँ पे, जनता ने नकार दिया। आज UTTAR PRADEsh में के सामने भी जब 2024 का चुनाव है तो भारतीय जनता पार्टी को फिर धर्म की राजनीति पर उन्होंने फोकस करना शुरू किया। मैं तो कहती हूँ कि हमारे जो धार्मिक आस्था है, मैं, मैं खुद धर्म को मानती हूँ और मैं चाहती हूँ कि जितने भी धार्मिक स्थल हैं उनको और बृहद बनाया जाए, पर उसमें भारतीय जनता पार्टी का क्या योगदान है? आज भव्य राम मंदिर बन रहा है तो ये भारतीय जनता पार्टी की देन नहीं है, ये माननीय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय से बन रहा है। उसका श्रेय अब वो लेना चाहते हैं तो वो जनता जवाब देगी 2024 में।
शुक्रिया बहुत बहुत। आराधना जी ने बहुत सारी बातें कही और कहा कि 2024 में जनता इसका जवाब देगी। कैमरामैन पंकज के साथ सीमा नकवी, Bharat Samachar, लखनऊ।